Welcome to Xamarin.Form Tutorials इस टुटोरियल पर हम लोग सिखेंगे कैसे Xamarin.Form के अंदर हम लोग messaging center को यूज कर दखते हैं messaging center क्या है messaging center एक simple messaging service है जो communicate करता है अलग-अलग page के अंदर अगर आप चाहते हैं एक page से दुसरा page में communicate करने के लिए data भेजने के लिए तब हम लोग क्या करते है messaging center के अस्तमाल करते हैं जैसे कि माल लीजी अगर आपके पास तीनों page है तीनों page के अंदर अगर आप data को communicate करना चाहते है या फिर कोई भी data को send करना चाहते है एक page से दुसरा page में कोई भी reference नहीं करके अगर आप data को भेजना चाहते है तो इसी समय पे हम लोग messaging center के इस्तमाल करते हैं जैसे आप लोग यहाँ पे एक example देखिए जैसे माल लीजी यहाँ पे page 1 है और यहाँ पे और भी तीन page है page 2, page 3, page 4 जो यहाँ पे content page है सभी एक एकर के content page है और messaging center एक service है जो एक service पोवाइड करता है classes के बीज में और pages के बीज में communication करने के लिए यह service पोवाइड करता है अगर माल लीजी अगर आप page 1 में data को receive करना चाहते हैं कि page 2, 3 & 4 से data भीजना चाहते है page 1 पे तो उसी समय पे हम लोग क्या करते है messaging center को सब्सक्राइब करेंगे subscribe करने के बाद हम लोग क्या करेंगे page 1 data receive करने के लिए ready हो गया उसी समय पे हम लोग कोई भी page से अगर हम लोग messaging center पे data भेजेंगे कोई भी एक message भेजेंगे वो message क्या होगा messaging center उसको capture करेगा capture करने के बाद क्या होगा messaging center क्या करेगा उसी डेटा को गया करेगा पेज 1 मतलब जो जहां पे सब्सक्राइब हुआ था वहां पे डेटा को भेज देगा और पेज 1 पे वो डेटा रिसीब होगा तो यह जो लॉजिक है यह लॉजिक को यूज़ करने के लिए हम लोग क्या करते हैं मैसेजिंग सेंटर के समय हम लोग को कुछ चीजों का जानने का अवसक है messaging center को जब हम लोग subscribe करेंगे या फिर कोई भी message को हम लोग receive करना चाथ है तब हम लोग क्या करेंगे कोई भी page को कोई भी class को हम लोग subscribe करेंगे जैसे यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं यह जो डाइग्राम है और यहाँ पर आप लोग और भी एक चीज याद रख लिजिए जब हम लोग messaging center को use करके data को receive करेंगे उसी समय पर हम लोग एक signature को याद करके रखते हैं जैसे माली जी अगर आप चाते हैं page 1 पर data receive होगा उसी समय पर आपको एक key आपको create करना पड़ता है जो की message है वो message आपको देना पड़ता है वो message को use करके हम लोग क्या कर सकते हैं डेटा भेज सकते हैं जब मैं example दिखाऊंगा तब आप लोग को समझ में आ जाएगा अगर listener मतलब page 1 messaging center को subscribe नहीं करेगा subscribe नहीं करने के बाद भी अगर page 2, 3, 4 यहाँ पर हम लोग data को send करेंगे तब क्या होगा यह जो data है यह data ignore हो जाएगा मतलब receive नहीं होगा जब हम लोग subscribe करेंगे messaging center को उसी समय पर हम लोग जो argument को pass करेंगे और argument को use करके messaging center को create करेंगे उसी समय पर जो argument को हम लोग पास करना है send करते समय जब हम लोग messaging center को use करेंगे यूज करने के बाद अगर हम लोग का काम है वो काम खतम हो जाएगा अगर data receive होना बंद हो जाएगा finish हो जाएगा उसी समय पर messaging center को unsubscribe करना ज़रूरी है जैसे आप लोग यहां पर एक example लेखिए जैसे माली ची यह मेरा एक content page है content page के अंदर एक button है और नीचे में एक level है level पर अभी कुछ भी नहीं है enter name नाम का एक button है यहां पर click करने के बाद एक pop-up open होगा pop-up के अंदर एक entry रहेगा और एक submit button रहेगा जब user entry के अंदर कोई भी data को लिखेगा और submit पर प्रेस करेगा submit पर प्रेस करने के बाद क्या होगा वही data हम लोग क्या करेंगे चो back page है मतलब जो content page था previous page था उसी page में data को हम लोग transfer कर देंगे जैसे आप लोग यहां पर देख पा रहे data यहां पर transfer हो गया है इसको हम लोग कैसे achieve करेंगे messaging center के थो अब हम लोग सिखेंगे प्रिवेस tutorial पर मैं दिखाया था कि कैसे हम लोग pop-up page को use कर सकते है आप लोग यहां पर देख पाएंगे मेरा जो main page है main page में add employee नापका एक button है यहां पर command है add employee अब हम लोग क्या करेंगे जो मेरा main page है main page पर मेरा एक list है यह जो list है list में कुछ data bind किया हुआ है पहले से ही आप लोग यहां पर view model पर देख पा रहे है और यहां पर main page पर click करने के बाद क्या होगा यह add employee नाम का जो pop-up page है यह page open होगा और यहां पर यह दोनों entry रहेगा name and address और यहां पर save button है close button है save button पर click करने के बाद क्या होगा यह जो data user ने entry करेगा उसी data को हम लोग क्या करेंगे main page में send कर देंगे main page का जो view model है इसके अंदर यह जो employee list है employee list के अंदर हम लोग add कर देंगे तो अगर हम लोग कोई भी page में data भेजना चाते हैं तब अगर हम लोग क्या use करते हैं हम लोग parameter के through data को भेजना चाते हैं पर हम लोग messaging center को इसलिए use करेंगे अगर मालनी जी अगर आप एक page से दुसरा page को open किया है अगर आप दुसरा page से back page में अगर आप data transfer करना चाते हैं तो आपको messaging center के through करना पड़ेगा और कोई भी process नहीं है तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे messaging center को subscribe करने के लिए हम लोग क्या करेंगे मेरा जो यहां पर main page का email page है यहां पर add employee नाम को button है button का यहां पर command है आप लोग यहां पर देख पा रहे है मैं यहां पर pop up pressing किया हूँ add employee नाम का जो pop up है यह open होगा तो पहले यह open होगा उसके बाद हम लोग क्या करेंगे messaging center को हम लोग subscribe करेंगे messaging center को subscribe करने के लिए हम लोग लिए messaging center.subscribe उसके बाद हम लोग क्या करेंगे यहां पर हम लोग क्लास को subscribe करेंगे क्लास को सब्स्क्राइब करने के लिएých हम लोग यहां पर प्रोपटी को यूज करेंगे एक है और यह जो data class है यह data class को हम लोग क्या करेंगे subscribe करेंगे आप subscribe किसी भी object को कर सकते हैं चाहे कि वो content page हो कोई भी class हो कोई भी string या फिर कोई भी identifier को अप लोग subscribe कर सकते हैं सब्सक्राइब करने के बाद हम लोग क्या करेंगे copy這邊 करेंगेvine में सलाइड में आप लोग को दिखाया था कि हम लोग एक कम्यूनीकेशन करने के लिए communication जब subscribe and send के बीच में जो communication होता है उसके लिए जो signature है signature हम लोग क्या करते हैं ये message को हम लोग देते हैं जैसे माल लीजे यहाँ पर हम लोग एक नाम दे दिये हैं receive data जब हम लोग send करेंगे ये signature को हम लोग use करके हम लोग send कर पाएंगे तभी क्या होगा यहाँ पर data receive होगा तो यहाँ पर मैं यहाँ पर नाम दे दिया receive data और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे और एक callback function को create करेंगे जो क्या होगा एक action होगा तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं मैं यहाँ पर एक callback function को create करूँगा और यहां पे क्या होगा यहां पे cinder होगा आप यहांपे value भी लिग सकते हैं यहांपे आप कोई भी एक नाम दे सकते हैं यहांपे आप mouse ओपर लेके जाएए यहांपे जो parameter है आप देखिए value नाम का जो मैं यहांपे identifier दिया हूँ जिसका type क्या है data, मतलब यहाँ पे जो class को मैं subscribe किया हूँ, वही type है ये value, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ एक breakpoint लगा दूँगा, अब क्या होगा, मैं यहाँ पे subscribe करूँगा messaging center को, अब क्या करेंगे, subscribe करने के बाद यह जो class है, यह class subscribe हो जाएगा, अब data receive करन करेंगे, जो content page है, content page से हम लोग data भेजेंगे, मेरा यहाँ पे add employee नाम का जो pop up है, यहाँ से हम लोग data भेजेंगे, data भेजने के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे, जो मेरा function है save नाम का, save employee, यहाँ पे save employee नाम का यह function है, इसको हम लोग use करेंगे, सेब इंप्लोई में हम लोग क्या करेंगे डेटा को ट्रांसपर करेंगे उसके बाद क्या करेंगे डेटा जब ट्रांसपर हो जाएगा यह पॉप आप को क्लोज कर देंगे नहीं हम लोग क्या करेंगे तो यहां के मैंसिंग सेंटर डॉट जीएगा है यहां पर हम लोग सेंडर देंगे जैसे मा लीजेए पे यहां पर हम लोग एक डेटा को create करेंगे data class का एक new strength create करूंगा और इसी class के अंदर हम लोग data insert करेंगे तो यहां पर जो data है data को हम लोग past करेंगे और यहां पर हम लोगो क्या करना पड़ेगा एक message देना पड़ेगा जो message कौन सा है जहां पर हम लोग के subscribe किए थे कि subscribe का जो signature है receive data इसको ही देना पड़ेगा अगर ये match नहीं करेगा तो data receive नहीं होगा तो यहाँ पर हम लोग ये दिये हैं अब क्या करेंगे हम लोग यहाँ पर data provide करेंगे data हम लोग कहां से उठाएंगे जैसे माल नहीं जी मेरा यहाँ पर जो adding program का page है pop up page है यहाँ पर एक name and address जो name and address user दो डालेगा उसको हम लोग provide करेंगे तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा data dot name equals to हम लोग क्या किये है यहाँ पर employee name नाम का एक property हम लोग create किये थे employee name and यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे data dot address equals to address आप लोग यहाँ पर देख पा रहा है यहाँ पर employee name और address नाम का दो property हम लोग create कर लिये है यह जो property है यहाँ पर bind हुआ है मेरा जो content page है मेरा जो pop up page है यहाँ पर आप लोग देख पा रहा है मेरा जो entry है यहाँ पर यह text के अंदर यह employee name bind हुआ है address bind हुआ है और यह mode है to a До a मितलब इहां पर हम लोग क्या करें गए डेटा यहां पर मेरा आ गया है अब क्या होगा यह डेटा मैसिंग सेंटर पर जब बींchen चेंट करेगा लिटा आने के बाद हम लोग क्या करेंगे, वोही डेटा हम लोग की लिस्ट पर एड़ कर देंगे, तो यहाँ के हम लोग क्या क्या करेंगे, यह मेरा employee list है employee list.add, यहाँ के हम लोग क्या करेंगे, एक new data create करेंगे employee का name क्या होगा, value.name and address equals to value.address तब क्या होगा यहाँ पर जब भी डेटा भेजेगा डेटा भेजने के बाद यह वाला जो messaging central subscribed हुआ था वह call हो जाएगा यह जो employee list नाम का list है इसके अंदर यह data add हो जाएगा डेटा एड़ होने के बाद क्या होगा यह जो मेरा list view है list view में यह data haben होके add हो जाएगा तो tabh mis क्या करेंगे run करेंगे application को application को run करेंगे आप लोग यहाँ पर देखवारें मेरा application और यहां पर कुछ भी डेटा को को लिखूंगा अभी देखिए मैं क्या करूंगा मेरा जो भी मॉडल है यहां पर जो मेरा सेव इंप्रोई नाम का बटन है पॉप आप के अंदर यहां पर हम लोग क्या किये हैं यहां पर मैंसिंग सेंटर को यूज़ करके सेड किये तो ही मैं यहां पर ब्रेक पांट लगा दिया हूँ और यहां पर सेव पर क्लिक करूंगा सेव पर क्लिक करने के बाद आप लोग देख पाएंगे यहां पर ब्रेक पॉइंट पर आ गया है तो आप लोग यहां पर देख पाएंगे मैंसिंग सेंटर पर मैं और एक ब्रेक पॉइंट लगाऊंगा कंटिनू करेंग तो आप लोग देख पाएंगे मेरा यहां पर data आ गया है मेरा यहां पर data आ गया है अब क्या करेंगे हम लोग continue कर देंगे continue करने के बाद आप लोग देख पाएंगे मेरा जो main page के view model था यहां पर matching center जो subscribe किया था यहां पर breakpoint आ गया है मतलब यहां पर data आ गया है अब अभी आप लोग यहां पर देख पाएंगे बैक ग्रांड जो पेज है पेज में मैं यह list में data को add कर लिया हूँ तो आप लोग देखिए मैं जब continue क्लिक करूँगा continue का दिए जो data है यह data add हो गया है तो मैं और एक मैं नहीं पर जो breakpoint है breakfast को हटा दिता हूँ और क्या करूंगा और एक data को add करके मैं दिखांगा आप लोग यहां पर देखिए 1,2,3,4,5 data है यहां पर तो मैं यहां कर करूंगा और एक data को add करूंगा और एक data को add करूंगा जब मैं save में click करूंगा save करने के बाद आप लोग यहाँ पर देख परें जो data है data add हो गया है और एक important चीज़ जो आप लोग को बताना होगा यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे जब हम लोग data को receive करेंगे receive करने के बाद हम लोग क्या करेंगे messaging center जो है इसको हम लोग unsubscribe करेंगे unsubscribe इसलिए हम लोग करेंगे मान लीजिए अगर आप यहाँ पर add employee नाम का जो command है command पर click किये हैं click करने के बाद messaging center एक बाद subscribe हो गया है अब क्या करेंगे जब subscribe एक बार हो गया है pop-up भी open हो गया है उसी pop-up में आप कुछ भी data को नहीं डालके आप pop-up को close कर दिये है फिर से second बार आप add employee नाम का button पे click किये तब क्या होगा second बार subscribe हो जाएगा second बार subscribe मतलब यह जो messaging center है दो बार subscribe हो जाएगा उसी दो बार subscribe हो जाएगा उसी second बार में अगर आप एक data को भीजेंगे तब क्या होगा अगर दो बार subscribe था तो यहाँ पर दो बार call हो जाएगा जिसके करण क्या होगा data दो बार add हो जाएगा तो इसके करण हम लोग क्या सब्सक्राइब करने के बाद जब डेटा रिसीब हो जाएगा रिसीब होने के बाद हम लोग क्या करेंगे मैसेजिंग सेंटर को अनसब्सक्राइब कर देंगे तो यहाँ पर मैसेजिंग सेंटर को अब सब्सक्राइब करने के लिए यहां पर messaging center.unsubscribe को हम लोग use करेंगे और याद रख लिजिए unsubscribe करने के लिए जो class को हम लोग subscribe किये थे उसी class को हम लोग को unsubscribe करना है जैसे आप लोग माल लिजिए यहां पर मैं क्या किया था यहां पर जो parameter यहां पर जो भी जो भी generic type यहां पर मैं declare किया था subscribe करने के समाई यह data को use किया था यह जो view model है यह class और यह जो message है यह message को देना पड़ेगा अगर mistake हो जाएगा unsubscribe यह जो है यह अगर subscribe के साथ जो generic types है यह और यह message है और यह जो यहां पर center है यह तीनों अगर match नहीं करेगा तब unsubscribe successful नहीं होगा तो यहां पर मैं unsubscribe दे दिया हूँ मतलब जब data receive हो जाएगा data receive होने के अबब data add हो जाएगा उसके बाद क्या होगा यह जो subscriber है subscribe unsubscribe हो जाएगा फिर से जब add employee पे click करेगा फिर से unsubscribe होगा और data भेजेगा unsubscribe हो जाएगा और यहां पर अगर माली Leta नहीं भेजेगा फिर से दो बार subscribe हो सकता है तो उसी के कारण हम लोग क्या कर सकते हैं हम लोग subscribe करने से पहले ही हम लोग और एक बार हम लोग unsubscribe भी कर देंगे यह depend करेगा आपके behavior के उपर आप किस type का data को send करना चाते हैं कैसे उसको use करना चाते हैं उसके उपर unsubscribe को आप use कर सकते हैं आप अंदर में पार दीसेपीरिंग, जब मेथर्ड overrride मेथर्ड कॉल होता है उसे समय पे औंसब्सकाइब भी कॉल कर सकता हैłbyisikaly मैं क्या करता हूँ मैं यहां प्राइब करने से पहले एक बार औंसब्सकाइब कर देता हूँ Hiç government Prime कभी को जीतना बार भी कर सकते हें कोई problem नहीं होता है यह मेरा portable project है, portable project से आप android project, iOS project, किसी भी जगा से किसी भी जगा में आप data को send कर सकते हैं, अगर आप android में खड़े हैं तो portable project में भी आप data को transfer कर सकते हैं with messaging center, तो आज के लिए से पितना ही, thank you for watching, have a great day.